अपने मन पसंद सीरियल्स देखने के लिए अल्ट्रा टीवी सीरीज को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलें कीजिए काफी रिमान रही है एंदा काम की वजह से नहीं अब आपाये लेकिन बड़े भाहि आगे है पड़े आए करवे Cashल पैलोग योगी है हासगता जहाँ भया क्याने से घर में चारो और कुछी का महौल है वही दिख है निशाब के नैंदा दूख तुम एक उरत होने के नाते, तुम ये सवाल मुझ से कर सकती हो, क्योंकि तुम जानना चाहती हो, कि एक उरत के दिल पर क्या गुजरती है, यही ना? यही ना? सुजाता, निशान के ना आने से, मुझे तकलीफ तो बहुत हुई, लेकिन इतने बरसों, जो प्यार, जो साथ मैंने उनका पाया, क्या उसके बल पर मैं कुछ साल उनके बेना नहीं गुजर सकती? जब वो लौट आएंगे न, तो वही प्यार, वही खोशी मेरी जिंदगी में फिर से लौट आएगी सुजाता, यह परिक्षा के घड़ी होती है, पती-पत्नी के जिंदगी का इम्तिहान होता है यह और हमें इसमें पास होकर दिखाना है सुजाता, कुछ दिनों की जुदाई के बाद ही रिष्टे की एहमियत पता चलती है अठो पहल अगर एक साथ रहने में मजा है तो आठ साल दूर रहकर फिर मिलने में जो आनन्द होगा न, उसकी तो कोई करपना ही नहीं कर सकता यस माम, इस रिली ट्रू अच्छा, अब छोड़ो अन सब बातों को और जो लेटर्स आये हैं मेरी अपसंस में मुझे वो बताओ, यह ता, मैं अभी लेकर आते हो तुम्से कितना प्यार है, दिल में यो तर्क तर्पती, अरे थृपती, मैं कितना रुमांटिक मून में और तुम हो की मूलटका है बटी क्या बात है? राहूल प्लीज मज़ अखेला चोड़ तो, अखेला? अरे डालिंग, तुम्हे अखेला कैसे छोड़ सकता हूँ, हाँ अगर तुम चाहो तो मैं दुनिया छोड़ सकता हूँ, पर तुम्हे अखेला नहीं चोड़ सकता हूँ, लाहूल प्लीज मजाख नहीं कर रहा हूँ, मैं बजाज़् नहीं कर रहा हूं, तृपती, अच्छा एक बात बता हूं, क्या, क्यों, क्यों तुम मिधना परेशाल मुझे है? इस घर मेरी कोई कदर नहीं रह गई है मैं इस घर की इकलौती बेटी हूँ लेकिन मेरी हालत एक बिन गुलाय महमान जैसी हो गई है पोछ बन गई हो मैं सब पर तुरुपती, यह तुम क्या बखे जा रही हो? मैं बख नहीं रही हूँ बलकि मैं तुम्हें सचाई बता रही है मेरी इस हालत के जिम्मेदार तुम हो राहु मैं? तुरुपती, मैं कैसे जिम्मेदार हुआ? राहुल, अगर तुम किसी लायक होते न तो मुझे यह दिन नहीं देखना पड़ता वो कीता, इस कर की मामुली सी नौकरानी वो तक मुझे कुछ नहीं समझती है अरे तुरुपती, गीता तुम्हें कुछ नहीं समझती है तो इसमें मैं कुसुरवार कैसे हुआ? राहुल, अगर तुम अपने पैरों पर खड़े होते न और मैं तुम्हारे साथ, तुम्हारे घर में जाकर रहती इस मायके में ना पड़ी होती न, तो मेरी ये बेजदी भी ना होती अरे तुरुपती, यह तुम्हें कभी-कभी क्या हो जाता है, हां? तुम इसब बाते दिमाग से निकाल दो, हाँ, निकाल दो इसब बाते दिमाग में, कि ये तुम्हारा मैका है, क्या, ये मेरा मैका नहीं है, हाँ, है ना, तुम्हारा मैका ही तो है, यहाँ तुम्हारे घरवाले है, इसलिए तुम्हारा मैका है, पर यहाँ मै भी रहता हूँ इसलिए तुम्हारा ससुराल भी है मैका प्लस ससुराल टू इन वन, है ना? देखो तृपती, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि हम यहां से तब शिफ्ट होंगे जब हमारा जूहू पर तृपती विला बन जाएगा तस बीस ना कर्चाकर होंगे कोई गाडिया होंगी, you know ना जाने वो दिन कब आएगा अरे, डार्लिंग, बहुत जल्ड आएगा अरे, भाया, आप आये, आये उर्मिला सोचा के, आफेस चलका देखा हूँ कि यहां क्या हो रहा है अच्छा ही किया ना भाया, लीजिए आठ साथ से यह कुर्सी आप ही का अंतजार कर रही है नहीं उर्मिला इस कुर्सी पर सिर्फ तुम्हारा अधिकाल है यह कैसे हो सकता है भाया आप लोगों के यहां ना होने की वज़े से ही कि मैंने यह जिम्मेदारी उठाई थी हाँ अर्मिला जिस महनत और लगन से तुमने यह जिम्मेदारी उठाई है ना वो तारिफ के काबिल है हज तुमने इस कंपनी को इतनी उचाहे पर पहुचा तिया है कि मार्केट में हमारे प्रोड़क के सेल बढ़ गई है यह सब तो आप लोगों के आशिरवात का नतीजा है भाहिया उमिला तुमने यह साबित कर दिया है कि इस कुरसी पर सिर्फ तुम ही बैठने के योग्या हो अब मैं तुम्हारे नीचे रहकर काम करके तुम्हारे मदद करना चाहता हूँ नहीं भाया मुझसे हसा पाप मत कराई है आपकी गैर हाजरी में ही मैंने यह कंपनी संभाली थी अब आप आगए हैं तो इस कंपनी की M.D. के पोस्ट आपको ही संभाली होगी अगर इस कंपनी का M.D. मैं तुम्हें बना दू तो भाया मैं इसके लिए तयार नहीं हूँ ठीक है तो इस बात पर जर्चा हम बाओ जी के साथ बैठ कर करेंगे लेकिन तो तुम्हारे बैठ जाओ नहीं भाया मैं वहां बैठ जाती हूँ इस कुछी पर आप ही बैठ ये और मिला आये ना भाया प्लीज प्लीज भाया ओके निशांत अगर तुम समझना नहीं चाहते तो मेरी बात कान खोल कर सुन लो दो नाओ पर सवार होकर तुम जिन्दगी नहीं गुजार सकते वन इन हैंड वन इन बुष मुझे ऐसा बटा हुआ प्यार नहीं चाहिए इन सब बातों का कोई मतलब है क्या पूरी दुनिया अपने को दूसरों के साथ बाठती है एक इंसान कही रिष्टों में बटा होता है लेकिन प्यार सिर्फ एक से होता है घर सिर्फ एक के साथ ही बसाया जा सकता है संजना, हम दोनों की जिन्दगी की हाखिका तेख है और तुम्हें इस बात को स्विकार करना होगा मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ निशानत क्या सिर्फ एक एक्सपीरिंस? एक तजुर्बा? नहीं, तुम पत्नी हो मेरी शादी की है मेरे तुझे तो फिर मुझे छोड़ कर जाने की बात क्यों करते हो? क्योंकि मैं बटा हुआ हूँ मेरी जिंदगी के दो हिस्से हैं एक जो तुम से जुड़ा हुआ है और दूसरा और मिला से आइ, मैं ये सब नहीं जानती निशान्त मैं सफ ये चानती हूँ कि मैं मिसेज निशान्त हूँ और हमेशा ये ही बनी रहना चाती हूँ संजना मुझ से जोड़कर तुम्हें उन रिष्टों से भी जोड़ना हुगा किस तरह जुड़ूगी मैं तुम्हारे उन रिष्टों से दूसरी बनकर दूसरी पत्ती कहला कर नहीं निशान्थ मुझसे ये सब नहीं होगा संजना तुम्हें सच्चाई से भाग नहीं सकती तुम्हें साखिकत का सामना करना ही होगा यह कहकर तुम मेरी इंसल्ट कर रहे हो मेरे प्यार मेरी रिष्टे मेरी भाबनाव को गाली दे रहे हो तुम संजना अगर तुम मुझे संपूरून हासिल करना भी चाहो तो कैसे करोगी पाता नहीं संझमाना इर लिए के हैस्से में अजिए और्मिला की साथ जोड़े रहेंगे मैं से पूछते हो निशात मैं से आध हो जाएगी भूलो निशात जुब क्योओ हाग अगर मैं तयार हो भी जाओ, तो तुम्हारी वो उर्मिला तो बच्चों की मा तयार हो जाएगी जिसके नाम से ही लबता है कि वो एक नमबर की अनपढ़ गवार, she's a bloody uneducated fool संद्रा, कुछ गणत नहीं कह रही हूं मैं उसको बिना मिले, बिना देखे मैंने पुरा अंदासा लगा लिया उसके बारे में वो तो तुम्हारे तो बच्चों को संभालने वाली आया है और तुम उसके लिए जाना चाहते हो, see that bloody servant मुझे और मिला समझने की गल्ती मत करना वो तुम्हारे पाव की जूती होगी, लेकिन संजना कभी नहीं भाईया, मैं चाहती हो कि आप इस कंपनी की प्रोग्रेस रपूर्ट और सेल परचिस चेक कर लें और मिला तुमने इसे चेक तो किया ही होगा, मुझे अलग से चेक करने की क्या जरूरत है भाईया, हो सकता है कि मुझे कहीं कोई गलती हो गई हो, वैसे भी मैं कितनी भी कोशिश करनो, आप जैसे अनुभव तो पाही नहीं सकती ना और मिला, तुमने अखेले अपने अपने दम पर आठ सानों से इस कंपनी को सभाला है, ये ये अनुभव क्या कम है पिर भी अगर तुम कहती हो तो मैं से चेक कर ही लेता हूँ नमस्ते बादी, और ये कैसी है आप तुम, तुम्हे अंदर आने की परमिशन किसने दी, निकल जाओ यहां से ये जाता हूँ, जाता हूँ, पहले मेरी बात तो सुन लीजेगा मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी, प्लीज, किर आउट और्मिला, ये कौन है? भाया, ये सुजाता का पती है, बार-बार यहां आकर परिशान करता है अपवान की कसा माज़तों मैंने सुनगी भी नहीं है मैडम जी तुम, बस चले चाहँ, तुम चलो यहां से तुमको यहां आने के लिए किसमें बोला है सुजाता, मैंने तुम्हें मना किया नहीं बुलाओ मैं मैंने इसको मना करने के कितनी कोशिश की लिए कि नहीं मेरी बात मानता है तुम चलो यहां से यह अगर इस तरह कहने से नहीं मानता तो पुलिस को इंफरो जबर्दस की ओशने का मतलब है मैं तो सिर्फ यह कहने आए हूँ मैडम जी कि आज के बाद सुजाता की तनख्वा आप मुझे दीजेगा क्यों? काम सुजाता करेगी और तनख्वा तुम्हें मिलेगी भई मैं इसका पती हूँ इसकी पूरी कमाई पर मेरा अधिकार है समझी आप ए मिस्टर तो यहां से जाता हुआ नहीं पत्ती पर अधिकार जताना आता है करतवे नहीं आप कौन है तुम चलो यहां से यह हमारी कपनी के मैनेजिंग डेक्टर है अच्छा तो आप बड़िया करतवे नहारा हैं मिस्टर करता हैं अपनी बीवी के साथ नहीं पिछले आठ साल से कब आपको सुधाए अपनी बीवी कि पहले अपने घर में जहां कियो स्रीमान और भर तू के बात कीजेगा देख लूँए तुम लोगं को जूँचे अरह किया मुन्ना बाई किती देर लगा दी अम्हें कप्छा इंटजार कर रहा हूं आर राहून सेट चने खा और आश कर सुछे बनाबाई मुझे चने खा कर आश कर माँ आप उजे बताईगे मेरा काम का क्या हुआ अरे हो रहा है भाई हो जाएगा काई को अपने जल्दी मचाते है तुम अभी जब पुरा हुमर पड़ा है भाई लो चने खा और आश करो मुना भाई आपने कितने दिन पहले वादा किया था कि मुझे किसी डिरेक्टर या फेनांसर से मिलाएंगे और आज तक आपने किसी से नहीं मिला अले पहले माई तो मिलनो तभी तो मिलाउंगा क्या मतलब अरे मतलब क्या वाई जब तक मैं किसी डिरेक्टर और फैनेसर से नहीं मिलूंगा तरको कैसा मिलाउंगा भाई तो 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 फिर आपने मुझे इतने पैसे क्यों लिए तो यह रो नहीं बन सकता है क्या मैं हिरो नहीं बन सकता है क्यों नहीं बन सकता है अरे तु दे चुका अब तक आपको लको उर्पे दे चुका हूँ तो ने रोड़े हो summary आपकर मुझे अब लगता है कि आइडिया केंसल करना पड़ेगा अरे हैसा मत करो मुन्ना भाई प्लीज मेरा तो पूरा करियर आप पे ठिका हुआ है तो ठिका रहे भाई यह जिलता डूलता काई के लिए बतते हैं वह थो पड़ा है तो यह तो यह जार इस्जाव थे शूरोड बनेगा जरूरत विरिए वेन यदि चैने मुन्ना भाई को जजिसने खिए नश्य शुपरिसार हुए नाम कि देख लेख निकाल नाम किसी का देख जिसने भी मुनना भाई के चेने खाया है ना वो रो बन गया है तुम बना भाई मेरा गाम भी जल्दी गरा दो ना देख भाई राउल अभी थोड़ा वक्त लगे गा अभी पर्सों में जूम ही गया था डारेक्टर गया तो पता चला कि वो फुटी के लिए अभी उटी पहुता तो पता चलावा पर पेक अप हो गया अभी इन सब चक्कर में पैसा तो खर्च होता है ना बाई लेकिन तु फिकर नहीं करना तु फिकर बिल्कुल नहीं करना एक नाइक दिन में उन लोगों को पकड़ के तेरे बारे में ज़रूर बताऊंग हालो बपा अरे निशान तुम आजकल कहा रहते हो बई नजरी नहीं आते हैं पापा भीया और मैं यहां जिस काम के लिए थे उसी काम को पूरा करने की भागदौर में लगा हूँ कि एनी प्रोग्रेस कुछ हो रहा है या नहीं भंडारी के वज़े से हमारी जो बदनामी हुई है उसके चलते कोई भी एजन्ट हमारे प्रोड़क्ट पर ट्रस्करने को तयाब नहीं है यह बात मेरी समझ में नहीं आ रही है निशानत कि भंडारी से तुम लोगों किया और इस भंडारी के साथ हमारी यह बिजनस्रावल्री इंडिया से ही चल रहे थे ओ और इसी का फाइदा उठाकर उसने अपनी दुश्मनी दिखा दी इस भंडारी के वज़े से हमारे जीवन के आज साल खराब हो गारे इस भंडारी को कभी माप नहीं करूगा देखो निश निशान तुम सिर्फ इस बात पर ध्यान दो कि अपने हरबल और आयरवे दिखदवाईयों की यहां पर मार्केट पकड़ सको पापा फिलाल तो मेरा ध्यान मेरे परिवार के उपर है इसलिए उन लोगों से मिलने के लिए कुछ दिनों के लिए मैं इंडिया जाना चाहता ह निशान्त मेरी उमर भी तुम से ज्यादा है और तज्रवा भी और तुम्हारी चट पर डाक को मैं अच्छी तरह समझ रहा हूं तुम अगर इंडिया गए तो वापस नहीं आओगे और अगर आना भी चाहोगे तो तुम्हारे परिवार वाले तुम्हें वापस आने नहीं देंगे पाप मेरा विश्वास कीजिए मैं लौटा हूँगा नहीं निशानत मुझे कहने में कोई संकोच या जिजक नहीं कि मेरी बेटी के प्यार में इतनी मजबूती नहीं कि वो तुम्हें इंडिया से वापस बुला ले यह कैसी बात कर रहा है सच कह रहा हूं मैं तुम्हें अगर मेरे बेटी की प्यार की ज़रा भी कद्र होती तो तुम उस पर इस तरह हाथ नी उठाते तुम क्या समझते हो तुम कुछ भी करोगे और हमें पता नहीं चलिए तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम इंडिया के बारे में सब कुछ भूल जाओ तुम्हें अब यही रहना होगा संजना को छोड़कर तुम जा नहीं सकते हैं आई बात समझो है